नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है पश्चिमी चंपारण बगहा से, जहां नदी पार करते समय एक नाव हादसे का शिकार हो गया। दरअसल पिपरासी थाना क्षेत्र में शनिवार की दोपहर गंडक नदी में एक नाव हादसा हो गया। नाव का हादसा हो गया और गंडक नदी पार करने के दौरान यह हादसा हुआ है। हादसा पिपरासी थाना के पास की बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि एक छोटी नाव पर छह लोग सवार होकर धान की रोपनी करने के लिए दियारा जा रहे थे। नदी से गंडक मतलब नाव से गंडक नदी पार कर रहे थे। इसमें चार महिला समेत छह लोग सवार थे। इसी दौरान नदी के बीच में नाव फट गया। हादसे में परसोनी गांव निवासी विशुन शर्मा की पत्नी माया देवी डूब गई है। हालांकि बांध पर खड़े एक युवक ने पांच लोगों को बचा लिया, लेकिन एक महिला अभी भी लापता है, जिसकी खोजबीन जारी है। घटना की सूचना मिलते ही स्थानीय पुलिस और सीओ मौके पर पहुंचकर एसडीआरएफ को सूचना दी और मौके पर पहुंची एसडीआरएफ की टीम महिला की खोजबीन कर रही है। क्या कुछ कहना है प्रत्यक्षदर्शियों का, सुनिए।
मैं मंजय साहनी पिपरासी प्रमुख प्रतिनिधि हूँ और यह घटना सुबह नौ बजे के आसपास हुई है। इसी इसी नाव पे चार लोग जा रहे थे अपने खेत में काम के लिए, जिसमें तीन लोगों को रेस्क्यू कर लिया गया है। एक महिला माया देवी लापता है। एनडीआरएफ की टीम खोजबीन कर रही है। उम्मीद है कि।
तो सुना आपने किस तरीके से जो एक नाव थी उसमें छह लोग सवार होकर जा रहे थे धान की रोपनी करने के लिए, लेकिन गंडक नदी में वो नाव जो है जब पहुंची तो नाव फट गया और उसके बाद वो घटनाग्रस्त दुर्घटना हो गई, हादसा हो गया, जिसमें एक महिला के डूबने की सूचना है। फिलहाल एसडीआरएफ की टीम उस महिला को खोज रही है और आप तो जानते हैं कि पूरे बिहार में इस वक्त किस तरीके की बारिश हो रही है। मूसलाधार बारिश से जहां जनजीवन अस्त व्यस्त है, वहीं कई नदियां उफान पर हैं। ऐसे में गंडक नदी भी उफान पर थी और उस उफनती नदी में जब छह लोग नाव पर सवार होकर जा रहे थे खेती करने के लिए, तब यह हादसा हुआ है और बड़ा ही दर्दनाक हादसा है, जिसमें एक महिला के डूबने की सूचना मिल रही है। ये रिपोर्ट बगहा से अजय ने भेजी है। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।